हेलो दोस्तों, बॉलीवुड के किंग शाहरुख खान की फिल्म Pathan सोशल मीडिया पर काफी चर्चाओं में बनी हुई है। फिल्म Pathaan भले ही अभी तक रिलीज न हुई हो, लेकिन यह कई कारणों से लोगों के बीच लोकप्रिय हो चुकी है। फ्रेंड्स, इनमें सबसे बड़ी वजह किंग खान की बड़े पर्दे पर वापसी और फिल्म में उनका कूल लुक है। किंग शाहरुख खान लगभग तीन साल बाद बड़े पर्दे पर वापसी कर रहे हैं। उनकी आखिरी फिल्म कैटरीना कैफ और अनुष्का शर्मा के साथ जीरो थी। Pathaan को लेकर दर्शकों में काफी क्रेज देखने को मिल रहा है। हाल ही फिल्म का बेशरम रंग सॉन्ग रिलीज हुआ, जो काफी पसंद किया जा रहा है। दोस्तों, बात करें बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की तो Pathaan ढाई सौ करोड़ रुपए के भारी भरकम बजट में बनी है। फ्रेंड्स, किंग शाहरुख खान की Pathaan को दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर 600 करोड़ रुपए से अधिक का कलेक्शन करने की उम्मीद है। फिल्म रिलीज होने के पहले तीन दिनों में बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर सकती है। फ्रेंड्स, Pathaan अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड बना सकती है। दोस्तों, बता दें कि सोमवार को ही फिल्म Pathaan का पहला सॉन्ग बेशरम रंग रिलीज हुआ है। इस गाने में दीपिका हॉट अवतार देखने को मिला। फ्रेंड्स, बता दें कि शाहरुख खान सर की फिल्म Pathaan 25 जनवरी को बॉक्स ऑफिस पर दस्तक देने जा रही है। इस फिल्म के अलावा दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम मुख्य भूमिका में है। फिल्म में किंग खान एक एजेंट के रूप में दिखाई देंगे, जबकि जॉन अब्राहम फिल्म में विलेन के किरदार में है। यह सिद्धार्थ आनंद द्वारा निर्देशित एक्शन, क्राइम, ड्रामा और थ्रिलर फिल्म है। फ्रेंड्स, बता दें कि सोशल मीडिया पर Pathaan को बायकॉट करने की मांग उठ रही है। बायकॉट गैंग Pathaan को फ्लॉप कराने की पूरी कोशिश में लगी हुई है। दोस्तों, आपको क्या लगता है फिल्म Pathaan बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ की ओपनिंग ले सकती है? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।